सो व्हाट्सएप एवरीबॉडी, कैसे हो आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइज, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, सिंपल भाषा में अगर हम आपको बता दें तो बीएससी एग्रीकल्चर के लिए ये university one of the most India के टॉप यूनिवर्सिटी में से एक है। हाल ही में जो आईसीआर ने दिसंबर 2020 में ऑफिशियल जो अपनी रैंकिंग रिलीज की थी एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़ के लिए, तो Pantnagar University को आपको जो ओवरऑल रैंक मिला है सभी यूनिवर्सिटीज़ में वो है आपकी फिफ्थ। अगर हम बात कर लें जितने भी स्टेट एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़ होती हैं तो उनकी जो रैंकिंग है उसमें इनका सेकंड स्थान है, यानी कि पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के बाद इनका सेकंड स्थान रखता है। सो गाइज, आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट डिस्कशन कर रहे होंगे आपको जो पूरा आपके जितने भी यार मिथ्स हैं, क्वेश्चंस हैं पंतनगर की यूजी एंट्रेंस एग्जामिनेशन से रिलेटेड पूरी इस वीडियो में सॉल्व हो जाएंगी। यानी कि आपको कौन-कौन से बुक्स फॉलो करने चाहिए, इसका जो क्वेश्चन किस तरीके से आपका पैटर्न होने वाला है और इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, इसका क्राइटेरिया क्या है, एप्लीकेशन फॉर्म कब तक आ सकता है, लास्ट ईयर का क्या सिनेरियो था, और आगे हम ये भी बात कर रहे होंगे कि इसका जो एग्ज़ाम है वो एक्सपेक्टेड कब, कितने महीने में, यानी कि आपका किस महीने में हो सकता है। तो मेक श्योर कि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रेडी रहिए। आपसे रिक्वेस्ट है कि जितने भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को देखने के बाद अपने सभी फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शेयर करना, क्योंकि ये एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है जितने भी हमारे उत्तराखंड के स्टूडेंट्स हैं स्पेशली उनके लिए ये एंट्रेंस एग्जामिनेशन कराया जाता है। अगर हमारे अदर जो आईसीआर के स्टूडेंट हैं वो भी इस वीडियो को चाहें तो देख सकते हैं अपने नॉलेज के लिए। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। तो आपसे रिक्वेस्ट है यार कि इस वीडियो को ध्यान से देखना, कंप्लीट देखना। अगर आपके कोई भी या जो भी आपके क्वेश्चन क्वेरीज होते हैं मोस्टली इस वीडियो में कवर हो जाएंगे Pantnagar University के एंट्रेंस एग्जामिनेशन से रिलेटेड। और एक चीज़ और आपको बता दें कि मैंने ऑलरेडी अपने Telegram ग्रुप पे बहुत सारी इसके रिगार्डिंग वीडियो बना रखी थी, बहुत सारा पिछले ईयर डिस्कशन भी हुआ था, काउंसलिंग भी कराया था। तो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव अगर आपको प्रिपरेशन करनी है और आप चाहते हो अगर डिस्कशन करना अपने कोर्स से रिलेटेड, अपने करियर से रिलेटेड, जो भी यार आपको अच्छा लगे तो वो आप हमारे Telegram ग्रुप पे डिस्कशन कर सकते हो। ऑलरेडी 694 प्लस मेंबर्स जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब तक वहाँ पे हैं। तो यार आओ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि सबसे पहले बात जो ये है कि बहुत से स्टूडेंट्स को इसके रिगार्डिंग कंफ्यूजन होगा कि इसका जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है वो किसके लिए होता है। देखिए, ये जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन यूनिवर्सिटी कंडक्ट कराती है GBPUAT, ये केवल उत्तराखंड के जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिनका मतलब रेजिडेंस यानी कि जिनकी घर जो होम टाउन है या फिर उनका जो डोमिसाइल है उत्तराखंड से यदि वो बिलोंग करते हैं तो वो एंट्रेंस एग्जामिनेशन को आसानी के साथ दे सकते हैं। और यदि हम बात करें इसका जो मोड है एग्जामिनेशन का वो कैसे होता है, तो ये ऑफलाइन होता है।
और यदि हम बात करें इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो जनरली कब तक आ जाता है, अगर हम लास्ट ईयर के सिनेरियो की बात करें तो यार कोविड नाइन्टीन की वजह से जो इसका लास्ट ईयर का एग्ज़ाम था वो नहीं होकर इसका जो सिलेक्शन हुआ था, यहाँ पे एडमिशन हुआ था two thousand twenty twenty one session के लिए, वो टोटली जो आपकी ट्वेल्थ की मार्क्स है उसके बेसिस पे हुआ था। और जो बीटेक कोर्सेज के लिए जितने भी एडमिशन हुआ था उसका काउंसलिंग पे मैंने प्रॉपर वीडियो चैनल पे आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, तो वो वीडियो जाकर आप लोग चाहें तो बीटेक के लिए जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो देख सकते हैं। ठीक है, लास्ट ईयर के सिनेरियो की बात कर लें तो जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपकी यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑनलाइन ही आपकी एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे फिलअप की जाती है। और 18 अप्रैल को आपकी जो फॉर्म है यहाँ पे लास्ट डेट आपको अप्लाई करने का दिया गया था, लेकिन आपकी जो फॉर्म है वो आपकी मार्च में अनाउंस कर दी जाती है। तो एक्सपेक्टेड आप मान के चल सकते हैं कि फरवरी के लास्ट वीक और मार्च के आपके फर्स्ट सेकेंड वीक में आपकी जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आ जाएगी एक्सपेक्टेड। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं कि एप्लीकेशन फ़ीस यानी कि आपका जो फॉर्म फिलअप करने का जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है उसकी कितनी फ़ीस होती है, तो यहाँ पे आपको बता दें कि जो लास्ट ईयर का सिनेरियो था उसके अकॉर्डिंग बात कर लें तो ओबीसी और जनरल कैंडिडेट के लिए आपकी जो फीस होने वाली है वो होने वाली है बारह सौ रुपये। अगर हम बात कर लें S C S T physically handicapped candidate के लिए तो ये होने वाली है आपकी छः सौ रुपये। अब हम बात कर लेते हैं यार कि जो डॉक्यूमेंट्स कुछ रिक्वायरमेंट होती है और ये डॉक्यूमेंट्स की जो रिक्वायरमेंट होती है ये सभी चीज़ें यार आप लोग पहले से रेडी कर सकते हो, अदरवाइज मैं जब इसका एप्लीकेशन फॉर्म आएगा तो आपको अपडेट कर दूंगा। ठीक है, तो मेक श्योर कि आप लोग वीडियो को अच्छे से यार देखें और वीडियो को देखने के साथ साथ यार वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें यार, जिससे मैं आगे आपके लिए और भी ज़्यादा इफेक्टिव कंटेंट लाता रहूँगा। सो गाइस, यदि हम बात करें कि जो इनका लास्ट ईयर का सिनेरियो था कि यानी कि जो आपकी एग्ज़ाम डेट वो डिसाइड किया गया था कि जो आपकी एग्ज़ाम होने वाली थी वो आपकी थी छः जून को, बट यार कोविड नाइन्टीन की वजह से मैंने जैसा कि आपको पहले ही बता दिया है कि आपकी जो एग्ज़ाम हुई थी वो नहीं हुई थी और जो आपका एडमिशन हुआ था वो ट्वेल्व मार्क्स के बेसिस पे हुआ था। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से आपको एग्ज़ाम सेंटर्स जो लास्ट ईयर दिए गए थे यूजी प्रोग्राम्स के लिए, तो अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट था आपका, देहरादून था, हल्द्वानी, पंतनगर, पिथौरागढ़ और ऋषिकेश और श्रीनगर गढ़वाल। तो ये सात सेंटर्स आपको ऑफलाइन एग्जाम्स के लिए अवेलेबल थे लास्ट ईयर। इस ईयर का क्या होने वाला है सिनेरियो वो मैं फर्दर जब भी नोटिस आएगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अगर हम बात कर लेते हैं आगे जो इनका एप्लीकेशन आपका जो मोड होता है वो तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि वो एप्लीकेशन का मोड आपको ऑनलाइन ही Official website पे ही फॉर्म फिलअप करनी होगी। फर्दर जब आपकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी इस साल के लिए टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए, सॉरी twenty one twenty two admission के लिए, तो वो मैं फर्दर आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। ठीक है, अब यहाँ पे अब सबसे बड़ी बात आती है उन स्टूडेंट्स के लिए जो यार इस समय ट्वेल्थ की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उनको यहाँ पे एक एक चीज़ें यार बार बार उनके लिए माइंड में आ रहा होगा क्वेश्चन कि आखिर यहाँ पे कौन-कौन सी कैटेगरी के स्टूडेंट्स यहाँ पे एलिजिबल है इस एग्ज़ाम को देने के लिए। तो यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दे रहा हूँ।
सो गाइस, यहाँ पे अब हम बात करने वाले हैं कि कौन-कौन से स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, आपका एग्जाम का पैटर्न किस तरीके से, यानी कि जो पेपर्स होते हैं वो आपके कैसे होने वाले हैं, किस तरीके से क्वेश्चन आएंगे। तो अगर आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी सेक्शन से बिलोंग करते हैं तो जो आपकी कोड होने वाली है वो कोड होने वाली है पेपर वन, कोड वन, ठीक है। और यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको जो क्वेश्चन मिलेगी उसके थ्रू आप देख सकते हैं कि फिजिक्स में आपके फिफ्टी क्वेश्चन होने वाले हैं और आपकी जो बायोलॉजी होगी उसमें आपके बायोलॉजी से आपका जो पर्टिकुलर आपका सब्जेक्ट्स होने वाला है, जैसे कि आप बायोलॉजी है या मैथ्स है या फिर आपका एग्रीकल्चर है, तो उनसे आपके केवल सेवेंटी क्वेश्चन आएंगे। फिजिक्स केमिस्ट्री से आपके फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन और मेंटल एजिलिटी से आपके अलग से आपके जो थर्टी क्वेश्चन आने वाले हैं। तो इस तरीके से जो इसके एग्जाम से पूरे क्वेश्चन की बात कर लेते हैं तो आपके fifty fifty seventy plus thirty, तो इस तरीके से आपके दो सौ क्वेश्चन टोटल हो जाते हैं। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि यार एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए हम कौन सी बुक्स फॉलो करें। तो इसके रिगार्डिंग यार मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डायरेक्ट लिंक दे दूंगा, आप चाहें तो वहाँ से वो बुक्स परचेज कर सकते हैं अमेजॉन से, या फिर आप चाहें तो सिंपली आपके जितने भी आसपास की दुकानें हैं स्टेशनरी की, वहाँ से जाकर सिंपली कोई भी यार बुक एक स्टैंडर्ड पब्लिकेशन का ले सकते हैं। अदरवाइज आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, बहुत ही रिकॉग्नाइज्ड बुक है, आप चाहें तो उसको फॉलो कर सकते हैं। वन मोर थिंग कि लास्ट ईयर का तो आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन हुआ नहीं था, डेट्स वाई कि जो आपका पेपर का पैटर्न होगा वो सेम पिछले ईयर यानी कि 2019 में जो आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन हुआ था उसी के बेसिस पे होने वाला है। तो यार न्यू पब्लिकेशन की जो बुक आएगी तो उसका कोई सेंस बनता ही नहीं है, क्योंकि यार जब आपका लास्ट ईयर का जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन जब ही नहीं हुआ है, यानी कि जो आपका एडमिशन हुआ था वो टोटली मेरिट के बेस पे हुआ था, डेट्स वाई यार कि कोई पैटर्न आपका नहीं मिलेगा। तो आप सिंपली जो लास्ट ईयर जो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा वहां से आप चाहें तो बुक्स को परचेस कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं आगे की प्रोसेस के बारे में। सो गाइज, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात ये भी आती है यार कि हम एंट्रेंस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन तो स्टार्ट कर दिए हैं, बट हमारा जो सिलेक्शन के चांसेस क्या है, कितनी कितनी सीट्स अवेलेबल हैं। तो एक चीज़ यहाँ पे आपको क्लियर कर दें कि जो यहाँ पे अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स यानी कि यूजी के लिए जो सीटें अवेलेबल हैं, तो लास्ट ईयर यहाँ पे बीएससी एग्रीकल्चर के लिए 130 यानी कि 130 सीट अवेलेबल हैं। अगर हम बात कर लें यार यहाँ पे, सॉरी, यहाँ पे अगर हम बात कर लें बीएससी ऑनर्स कम्युनिटी साइंस के लिए तो 70 यहाँ पे आपकी सीट अवेलेबल हैं। बीवीएससी और बात कर लें तो इसके लिए 62, बीएफएससी के लिए 20 और बीटेक फूड टेक्नोलॉजी के लिए 24। तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं बीएससी एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के लिए यहाँ 45 और बीटेक सिविल। तो यार जो बीटेक या फिर जो भी इंजीनियरिंग की कोर्सेस होती हैं उनका जो एडमिशन होता है यहाँ पे वो इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन के थ्रू नहीं होता है।
सो गाइस यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोग को बता दें यार कि जितने भी students Pantnagar agriculture entrance examination की प्रिपेयर कर रहे हैं 2021 एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए, तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में यार आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाता है बुक्स के लिए यार, जो बहुत ही ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर आप एज अ अगर आप ऑफलाइन प्रिपेयर कर रहे हो यार तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होने वाला है। तो मेक श्योर कि यार वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाता है बुक्स का, वहाँ से आप चाहो तो जाकर परचेज कर सकते हो अमेजोन से। वन मोर थिंग कि यदि आप वो बुक्स को अफोर्ड नहीं कर सकते हो तो आप अपने ऑफलाइन यानी कि जो आपके स्टेशनरी दुकान से होते हैं बुक्स वगैरह की, वहाँ से आप जाकर एक स्टैंडर्ड बुक्स ले सकते हो। वन मोर थिंग कि यार जो भी स्टूडेंट्स अभी तक हमारा Telegram ग्रुप नहीं ज्वाइन किए हैं उसका भी डायरेक्ट लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप सिंपली Telegram पर आकर StudentsBuzz सर्च करके वहां से ज्वाइन कर सकते हो। वहां पे आपकी बहुत सारी इफेक्टिव डिस्कशन होती रहती हैं। और इस वीडियो को यार अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर से जरूर शेयर करना। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लेना, ठीक। एंड गाइस अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो चैनल पे ज्वाइन बटन आप आ गया है तो आप एज ए मेंबर ज्वाइन कर सकते हैं। So all the best and thanks for watching this video. Keep stay connected for more updates.